स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल में SG Food World में। मैं कोशिश करती हूँ कि आपके सामने ऐसी सारी रेसिपीज़ लाऊं जो कि टेस्टी भी हों और साथ के साथ हेल्दी भी। ऐसी ही एक रेसिपी के साथ मैं लौटी हूँ जो कि बहुत ही डिलीशियस है, साथ के साथ इसके फ़ायदे भी बहुत हैं। इस रेसिपी का नाम है Badam Milk.
इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए।
आइए बिना किसी देरी के बनाते हैं Badam Milk. Badam Milk बनाने के लिए हमें जो भी Ingredients चाहिए हम रेडी कर लेते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए Munakka. क्वांटिटी हमने यहाँ पे ली है एट। Munakka को हम डीसीड कर लेंगे, नाइफ से कट करेंगे और जो भी सीड्स हैं हम निकाल देंगे।
Munakka पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, स्पेशली कॉन्स्टिपेशन के टाइम पे। अगर ये रेसिपी आप गर्मियों के टाइम पे बना रहे हैं तो Munakka को स्किप कर दीजिएगा क्योंकि Munakka गर्म भी होती है। बाकी सारे Ingredients एज it is लेने हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हमने यहाँ पे लिया है वो लिए हैं kharbuje के बीज चार टीस्पून। फिर हमने यहाँ पे लिया है dakhni mirch हाफ़ टी स्पून।
बादाम जो कि हमने पाँच से छः घंटे भिगोए हैं, क्वांटिटी हमने ली है फोर्टी। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है चीनी जो कि हमने यहाँ पे ली है चार टीस्पून। जिसे मीठा ज़्यादा पसंद है वो इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो मैंने यहाँ पे लिया है वो लिया है kesar, चार से पाँच strands.
इसी बाउल में एक टीस्पून Milk ऐड करेंगे ताकि kesar का कलर दूध में आ जाए और Badam Milk देखने में भी बहुत अच्छा लगे।
और लिया है हमने दो टीस्पून melted ghee.
Last ingredient but not the least, दूध। दूध हमने boiled Milk लिया है यहाँ पे, कच्चा दूध नहीं लेना है। और क्वांटिटी हमने यहाँ ली है चार ग्लास। सारे Ingredients रेडी हैं। चलिए बनाते हैं Badam Milk की पेस्ट। मिक्सी जार में ऐड करेंगे बादाम, Munakka, kharbuje ki giri और साथ ही साथ डालेंगे dakhni mirch। एक मिनट के लिए ग्राइंड करेंगे।
अब जार खोलेंगे और चार से पाँच चम्मच दूध के डालेंगे।
स्पून से एक बारी अच्छे से हिला लेंगे। ग्राइंड करेंगे फिर से। ऐसा दो से तीन बारी करना है ताकि बिल्कुल बारीक पेस्ट बन जाए। बादाम पेस्ट बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं। अब नॉन स्टिक पैन लेंगे और लो फ्लेम पर उसे गर्म कर लेंगे। जब पैन हल्का गर्म हो जाए तो उसमें ऐड करेंगे ghee. जो पेस्ट हमने रेडी की थी वो ऐड करेंगे। एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से भूनना है। कंटिन्यूस स्टर करते रहिएगा। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दूध और अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। लम्प्स ना बने इस मिक्सचर में, इसके लिए ये ध्यान रखना होगा कि इस पेस्ट को ज़्यादा ना भूनें। अब इसमें ऐड करेंगे kesar, जो हमने दूध में घोल के रखा था। मीडियम फ्लेम पर दूध को उबलने देंगे। Badam Milk बहुत ही अच्छा होता है आँखों के लिए, जिनकी आइज़ में पेन रहता है, सिर में दर्द रहता है। याददाश्त तेज़ करने के लिए भी Badam Milk बहुत ही अच्छा है, बहुत ही फ़ायदेमंद है। बीच बीच में स्टर करते रहिएगा। सर्दियों में Badam Milk कम से कम हफ्ते में तीन से चार बार बनाएं और पिएं और इसके बेनिफिट्स का लाभ उठाएं। बॉईल आ चुका है, अब आप फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें डालेंगे चीनी। स्टर कर लेंगे। अब एक दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसको पकाएंगे। इस रेसिपी को एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। एक दो मिनट बाद फ्लेम बंद कर देंगे और रेडी है Badam Milk. ट्राई करें ये रेसिपी और शेयर करें अपने सजेशंस एंड कमेंट्स मेरे साथ। मिलूंगी ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe.